नमस्कार दोस्तों, ऑलराउंडर बात कर रहा हूं। तो कैसे हैं आप सब, क्या चल रहा है? उम्मीद करता हूं कि सभी भाई अच्छे होंगे और मौज में होंगे। तो देखिए, आज का काफ़ी सुपर से भी ऊपर मैच हुआ है, जो कि पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड का था। मैंने आप लोगों से पहले ही बोला था कि भैया मैच काफ़ी अच्छा होगा, सुपर डुपर होगा, और सुपर डुपर ही हुआ। इंग्लैंड ने 199 रन का टारगेट दिया था, पाकिस्तान को 200 रन चाहिए था जीतने के लिए, लेकिन 10 विकेट से जीता है पाकिस्तान। 35 पैसे फेवरेट लगा था इंग्लैंड फर्स्ट इनिंग में, और क्या चेस किया है रिजवान और बाबर ने, 10 विकेट से जीता है। तो मैंने आप लोगों से पहले बोल रखा था कि देखो ये वाले जो मैचेस आएंगे ना, इंटरनेशनल मैचेस कवर कर रहे हैं अपन। जब मैं इंटरनेशनल मैचेस कवर कर रहा हूं तो किस लिए कर रहा हूं, वीडियो डाल रहा हूं, रात रात भर जाग रहा हूं, दो बज के छह मिनट का टाइम हो रहा है और मैं वीडियो डाल रहा हूं। आप लोगों को बताया भी था कि कराची ग्राउंड में मैच है तो हाई स्कोरिंग रहता है, मतलब ज़्यादातर रन बनते हैं और चेस होते हैं सेकंड इनिंग में, बोला था आप लोगों से। और टीम का अगर मैंने बताया था तो टीम का कॉम्बिनेशन भी मैंने बताया था आपको, दोनों टीमें फेवरेट नज़र मिलेंगी तो दोनों टीमें आपको ऊपर नीचे मिली, लेकिन किस अंदाज से पाकिस्तान जीता है ये सबसे बड़ी बात है। 35 पैसे इंग्लैंड फेवरेट लगकर हार जाना, समझ सकते हो। तो देखो आज का मैच मैंने देखो कराया था टेलीग्राम पर, और वो भी फ्री कराया था, मैं आप सबको दिखा सकता हूँ। तो ये आठ बज के चौदह मिनट का टाइम था, आठ बजे मैच स्टार्ट हुआ था। देख लीजिए मेरी पोस्ट डली है, allrounder family England tour of Pakistan second T twenty Pakistan versus England match winner Pakistan. अस्सी पैसे इंग्लैंड फेवरेट था तब खाने की एंट्री कराई, पिचासी पैसे में भी कराई, फिफ्टी थ्री पैसे में भी कराई, पैंतीस पैसे, पैंतीस पैसे इंग्लैंड फेवरेट खाओ, जैकपॉट कैश करो, ये एंट्री है मेरी। लेकिन अब मैं सुना सकता तो आपको सुना देता, बता सकता तो दिखा, बत, दिखा ही सकता हूं, सुना नहीं सकता, क्योंकि कम्युनिटी गाइडलाइन की वजह से कुछ रूल हैं, वीडियो डिलीट ना हो। अगर कुछ ज़्यादा ऐसी चीज़ें बोली तो वीडियो डिलीट हो सकती है। तो टारगेट 200 रन का था, बोल दिया था पाकिस्तान विन है, स्टार्टिंग में ही बोल दिया था। और भैया जब 200 रन बनने के बाद जब लोगों का कॉन्फिडेंट लेवल जो भी डाउन हो रहा था, जिन जिन लोगों का डर रहे थे लोग कि बड़ा टारगेट बन चुका है, इंग्लैंड ने अच्छा खासा टारगेट बना दिया है, अब क्या होगा क्या नहीं होगा, मैंने बोला पाकिस्तान विन, और भैया पाकिस्तान जीत गया अपना। देख लो लोगों को कितना प्यार मिला है। ये वो लोग हैं जो कि कल के मैच में अच्छा प्रॉफिट उठा के उठाया उन्होंने मेरी आवाज़ से, क्योंकि लोगों को डर लग रहा था वहां पे, लेकिन मैंने उनसे सब सिर्फ एक ही बात बोली कि डरना नहीं है आपको, डर कर सामना करना है, चौके आते हैं छक्के आते हैं, कुछ भी हो, विकेट आते हैं, आपको डरना नहीं है। जो मैंने बोल दिया वो पत्थर की लकीर है आज, और सेम वही कंडीशन में वही फॉर्मेट में अपनी टीम जीती है।
तो देख लीजिए, ढेर सारा प्यार मिल रहा है। और जो नेक्स्ट मैच देखो आने वाला है, तो इस चैनल को ध्यान से देख लेना आप सभी लोग। ऑलराउंडर फैमिली के नाम से टेलीग्राम चैनल है ये, तो सर्च कर लीजिए। जो जो बंदे टेलीग्राम नहीं चलाते वो, और जो चलाते हैं वो, यहाँ वहाँ आप ज्वाइन करके रखा है, किसको भी रखा है आप रखो, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन एक बार मेरा काम चेकआउट करके देखिए। तो ऑलराउंडर फैमिली के नाम से जितने भी लोग इस चैनल पर ज्वाइन होंगे तो उसको प्रॉफिट होगा, जो आने वाले अपकमिंग मैचेस हैं। तो इस चैनल को ज्वाइन करके रख लीजिए, आपको कुछ नहीं करना, टेलीग्राम सर्च करना है तो ऑलराउंडर फैमिली सर्च मानना है, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। जैसे ही मेरा चैनल मिलता है इसको ज्वाइन कर लेना है। और चलते हैं सेकंड मैच की तरफ जो कि कल होने वाला है, India versus Australia. India versus Australia का मैच है, 65 66 पैसे का रेट है और ओपन रेट से इंडिया फेवरेट है। इंडिया फेवरेट तो देखो फर्स्ट मैच में भी हो रहा था, 208 रन का टारगेट चेस हुआ है, कोई इजी चीज नहीं होती है। 208 रन बनकर और वो भी चेस हो जाना, वो भी 4 बॉल पहले। तो ये अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं ये लोग, आप लोगों को नज़रअंदाज कर रहे हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया जो रेट ओपन है 65 66 ये लायक नहीं है, ये रेट होना चाहिए 95 96 पैसे का। मानता हूं कि इंडिया के होम टाउन पे सीरीज चल रही है, इंडिया का फेवरेट होना जायज़ है, लेकिन आप ऑस्ट्रेलिया को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। मैंने पहले बोला था और अभी भी बोल रहा हूं, आज के मैच में जैकपॉट उड़ाया और कल के मैच में भी अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दूंगा, अच्छी खासी प्रेडिक्शन कराऊंगा मैं। तो मैं सिर्फ एक ही बात बोल रहा हूं कि जो जो बंदे भैया नहीं अगर ज्वाइन हो रहे हैं या फिर एनी कंडीशन कोई प्रॉब्लम आ रही है तो टेलीग्राम चैनल को सर्च कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए। और कभी भी कोई भी दिक्कत आ रही है, इससे इसके बाद भी अगर कोई भी दिक्कत आ रही है तो ये मेरा WhatsApp Number है, ध्यान से देख लीजिए, seven zero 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 six five zero seven two eight. इस नंबर पे आप व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हो, व्हाट्सअप कॉल भी कर सकते हो एनी टाइम, चाहे वो रात हो चाहे वो दिन हो, कभी भी कॉल मैसेज कर सकते हो आप। जो भी आपका लॉस होगा, जितना भी लॉस होगा, हम सब चीज़ें आपकी मैनेज करेंगे, सब चीज़ें सुनेंगे। अब ये जो मैच का प्रिडिक्शन है ये तो देखो हम अपने टेलीग्राम चैनल पर ही देंगे, और एक नाइट पहले बोलना बहुत डिफ़िकल्ट है हमारे लिए। अगर हम कोई टीम अगर आपको दे कर चले जाते हैं, फिर टॉस के बाद अगर उसमें चेंजिंग आती है और हमारी टीम हारती है तो भैया आपको तो दुख होगा, उससे ज़्यादा हमें भी दुख होगा, क्योंकि हमारी एक्यूरेसी में फ़र्क पड़ेगा। तो इसलिए हम रिस्क से इश्क नहीं करना चाहते, हम आप विनिंग परसेंटेज और मार्केट लोड दिखा देते हैं। तो 62% मार्केट बोल रही है कि इंडिया जीतेगी और 38% ओनली बोल रही है कि ऑस्ट्रेलिया जीतेगी। और हेड टू हेड की अगर हम बात कर लेते, देखो 10 मुकाबलों में से 6 मुकाबले ऑस्ट्रेलिया जीती है और 4 मुकाबले इंडिया जीती है। अब देखिए वीक पॉइंट और स्ट्रॉन्ग पॉइंट की तरफ आ जाते हैं। सबसे पहले वीक पॉइंट पर आते हैं तो इंडिया, इंडिया में हर चीज़ अच्छी चल रही है। रोहित शर्मा भी अच्छा खेल जाएगा, लोकेश राहुल भी अच्छा खेल जाएगा, विराट कोहली ठीक ठाक चल सकते हैं, लेकिन उम्मीदें बहुत ज़्यादा मत लगाना। आप ये सोचने लगो कि अफगानिस्तान के खिलाफ इन्होंने जो इनिंग खेली थी वो मिलने देखने को मिले, अभी नहीं मिलेगी। और सूर्य कुमार यादव और अब ये जो हैं, ये जो हैं हार्दिक पांड्या, सूर्य कुमार यादव और लोकेश राहुल और रोहित शर्मा क्वालिटी प्लेयर हैं, अच्छा टारगेट बना देते हैं, लेकिन फिर वही खेल हो जाता है लास्ट में। अगर ये जो बॉलिंग के हिसाब से अगर चलते रहे ना तो ये कभी भी मैच नहीं जीतेंगे। जैसे कि मान के चलो भुवनेश्वर कुमार, इनका चार ओवर का स्पेल होता है, चार चार ओवर के स्पेल में ये दो ओवर जब पहले करते हैं तो रन ठीक ठाक देते हैं, लेकिन जब लास्ट में दो ओवर, उन्नीसवां ओवर ये फेंकने आते हैं तो रन चाहे पंद्रह हो चाहे बीस हो, ये गारंटी नहीं है कि इंडिया उसको सेव कर पाएगी। तो यही कंडीशन है इंडिया का, वीक पॉइंट है बॉलिंग और स्ट्रांग पॉइंट है बैटिंग। अगर इंडिया बैटिंग पे आती है तो स्टार्टिंग में आप वहाँ पे ठीक ठाक रेट देख के भी लगाई कर सकते हैं, और बॉलिंग के समय आपको इनिंग ब्रेक पे आपको इंडिया ऑलमोस्ट फेवरेट मिलेगी ज़्यादा, बीस पैसे तीस पैसे, तो वहाँ आप अपना लॉस हल्का कर सकते हैं। और फिर जब बॉलिंग पे आए तो वहाँ आप ऑस्ट्रेलिया खा सकते हैं, क्योंकि देखो इंडिया जब बैटिंग पे आएगी तो आपको हमेशा अच्छा करता करते हुए नजर आएगी, जब बॉलिंग पे आएगी तभी पिटते हुए नजर आएगी, ये हो सकता है। और हम ऑस्ट्रेलिया की अगर बात कर लें, एरोन फिंच पागल इंसान है बिल्कुल, कभी भी जब चलेगा तो मैच वन साइडेड कर देगा। और अगर हम इनके मेन प्लेयर की बात कर लेते हैं जो कि करंटली फॉर्म में चल रहा है, तो भाई उसको मैं देख रहा हूँ कहाँ पर है। पैट कमिंस, अगर, Travis Head, Hazlewood, Inglis, Maxwell, Richardson, Smith, Wade, Warner, Zampa, Neils, Daniel Sams, इसमें शो नहीं हो रहा वो। हाँ ये कैमरॉन ग्रीन, भाई जो मैच 208 रन जो चेस हुए ना, इस क्वालिटी वाले प्लेयर की वजह से हुए। काफ़ी अच्छा प्लेयर है और काफ़ी अच्छी इनिंग खेल सकता है, तेज इनिंग खेल सकता है, 20 में 40 ऐसी पारियां खेल के ये मैच को जिता सकते हैं। और भैया इनको अंडर एस्टिमेट मत करना। मैथ्यू वेड, मैथ्यू वेड भी काफ़ी अच्छे स्ट्रांग नज़र आ रहे हैं खेलते हुए। और हम अगर बात करते हैं ट्रेविस हेड, ये देखो एक्स फैक्टर है। एक्स फैक्टर इसलिए बोल रहा हूँ कि ये ऐसे मैचेस जिताते हुए नज़र आएंगे आपको कि भाई 12 बॉलों में अगर 30 रन भी चाहिए और आप सोच रहे हो एक ओवर में अगर 18 रन भी चाहिए, ट्रेविस हेड जैसे अगर इनके रिगार्ड में अगर चढ़ता चला गया मैच तो भाई ये निकाल के ले जाएंगे, काफ़ी अच्छा बैटिंग करते हैं। और अगर हम बॉलिंग की बात कर लें तो हेजलवुड और पैट कमिंस पिटते हुए नजर आए थे, लेकिन वो वाली पिच और अब जो मैच होगा वो वाली पिच में फ़र्क है, पैट कमिंस चलते हुए नजर आएंगे। तो ओवरऑल अगर माना जाए तो जो रेट जो ओपन हुआ है, जो रेट इंडिया का ओपन हुआ है, ये रेट 65 66 पैसे नहीं होना चाहिए। ये रेट में चेंजिंग आएंगी, ऊपर नीचे होता रहेगा और इस मैच में भी आपको अच्छा मैच देखने को मिलेगा। लेकिन बात यह है कि मैचेस तभी तक हम जीत सकते हैं जब तक आप हमारा चैनल ज्वाइन नहीं करेंगे। चैनल ज्वाइन कर लीजिए और जो भी होगा, जैसा भी होगा, अगर मैच पेमेंट वर्क में हुआ तो हम बता देंगे अपने टेलीग्राम चैनल पर, अगर नॉर्मली हुआ तो भैया सबको मिलेगा। तो ये नंबर है, कांटेक्ट कर लेना, नंबर कांटेक्ट जरूर कर लेना, अपने माइंड में फीडअप कर लेना, seven zero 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 six five zero seven two eight. और लास्ट में एक चीज़ बोलकर जा रहा हूँ, ये केवल इंटरटेनमेंट पर्पस के लिए है, not a illegal activities के लिए, क्योंकि बोलना पड़ रहा है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं कि मार्केट में चैनल सस्पेंड हो जाते हैं। मेरे तो तीन तीन चार चार चैनल सस्पेंड हो चुके हैं, इसलिए मैं खुल के नहीं बोल पा रहा हूँ। अगर मुझे परमिशन मिल जाए ना खुलकर एक्सप्लेन करने की, तो भाई मैं आपको ऐसी ऐसी चीज़ें बता दूंगा कि आप उससे अपना प्रॉफिट बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन खुलकर नहीं बोल सकता। कुछ चीज़ें हैं, कुछ रूल हैं, मैं नहीं चाहता मेरा चैनल सस्पेंड हो और आप भी नहीं चाहते कि मेरा चैनल सस्पेंड हो, तो इसलिए ज़्यादा मैं बोल नहीं पाऊँगा। बस सिर्फ इतना ही बोलकर जा रहा हूँ कि मैच की टाइमिंग, कौन खेलेगा कौन नहीं खेलेगा, क्या प्लेइंग इलेवन होगी, उसी पर डिपेंड करेगा मैच, टॉस कौन जीता, हर वो चीज़ उसी पर डिपेंड करेगी। पहले बोलकर जाना, मेरा कोई प्रोफेशनली काम नहीं है कि मैं यूट्यूब पे वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि क्योंकि ये मेरा प्रिडिक्शन वाला चैनल है। मैं इसलिए बता, बता, बताता हूँ क्योंकि ये आज की डेट में एक दिन पहले कोई भी प्रिडिक्शन देने वाली बातें हो गई हैं ख़त्म, आप भी जानते हो हम भी जानते हैं। तो जब मैच स्टार्ट होगा तब ही समझ में आएगा कि कौन जीतेगा कौन हारेगा। अगर आपको एक दो दिन पहले प्रिडिक्शन देके कोई निकल जाता है तो ये तो देखो तुक्का मारने के समान होगा, और तुक्के दस में से तीन चार पाँच लगते हैं, दस में से नौ, दस में से दस नहीं लगते हैं। ये बात ध्यान रखना। आपका पैसा है, आप सोचो समझो और डिसाइड कर लो कि भाई ऐसे यूट्यूब चैनल को सर्च करके आपको उनकी बातों में आना है या फिर भाई वेट करना है टॉस का, मैच का, थोड़ा सा एक्टिव रह के मेरे चैनल पे आके काम करना है। डिसाइड कर लेना। कल मिलते हैं, कल धमाका करेंगे, सोचते हैं एक बड़ा धमाका हो जैसे कि आज किया। तो चलता हूं, तब तक के लिए ख्याल रखना, दुआओं में याद रखना। आपका भाई ऑलराउंडर।